Hello friends, mera naam Shahid Hasan hai aur mera YouTube channel E&I talk में आप लोगों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग Transformer के टाइप के बारे में बात करेंगे। Transformer दो टाइप का होता है, स्टेप अप Transformer और stepdown transformer। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग stepdown transformer के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, video को last tk देखिए, video अच्छी लगे तो like कीजिए, comment कीजिए और share कीजिए। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे आने वाले नए नए वीडियोज़ का notification आप लोगों को मिलता रहे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि Transformer क्या होता है। Transformer एक ऐसा इलेक्ट्रिक स्टैटिक डिवाइस है जो एसी इलेक्ट्रिक पावर को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में ट्रांसफ़र करता है। यह Faraday's law of electromagnetic induction पर काम करता है। Transformer वोल्टेज को इंक्रीज या डिक्रीज करता है सेम फ्रीक्वेंसी पर। फ्रीक्वेंसी चाहे फिफ्टी, फिफ्टी हर्ट्ज़ का हो या सिक्सटी हर्ट्ज़ का, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, Transformer को जब डिज़ाइन किया जाता है तो वहाँ पर जो है सी आर जी ओ मटेरियल का यूज किया जाता है। सी आर जी ओ जो है मटेरियल, उसका पूरा नाम है cold rolled grain oriented silicon steel, उसका यूज किया जाता है Transformer जब डिज़ाइन किया जाता है तो। तो फ्रेंड्स, ये रहा Transformer का इनपुट, ये रहा इनपुट, ये प्राइमरी साइड होता है, प्राइमरी साइड है, और ये होता है आउटपुट, सेकेंडरी साइड, आउटपुट ये होता है सेकेंडरी साइड। अब ये देखिए फ्रेंड्स, और ये है Transformer का कोर, ये कोर है, ये कोर है, ये कोर है। तो इसमें जो, जो वाइंडिंग की हुई रहती है, इसी पर मेन Transformer का जो है मेन डिपेंड करता है कि वोल्टेज कम होगा या वोल्टेज ज़्यादा होगा। तो अभी हम लोग देखते हैं कि ये जो है, इसमें जो करंट जो हो जा रही है, जो करंट इसमें जो फ्लो कर रही है, घूम रही है, तो वो हो गया हमारा जो है, इस साइड में जो होगा वो होगा आईपी, प्राइमरी करंट, और इस साइड में जो होगा उसको बोला जाता है IS, secondary voltage, secondary current.
ये हो गया आईपी प्राइमरी करंट और ये हो गया आईएस सेकेंडरी करंट। अब इसके अंदर में जो वोल्टेज जो है उस वोल्टेज को बोला जाता है प्राइमरी वोल्टेज, इसको बोला जाता है वी पी प्राइमरी वोल्टेज। और इस साइड में जो वोल्टेज निकलेगा आउटपुट में उसको बोला जाता है एस पी सेकेंडरी वोल्टेज। और इसमें जो क्वाइलिंग किया गया है, क्वाइलिंग, ये जो क्वाइलिंग जितना दिख रहा है इसको बोला जाता है N P primary number of turns. और इस साइड जो है उसको बोला जाता है S P secondary number of turns. तो ये जो नंबर ऑफ टर्न्स है इसी पर डिपेंड करता है। Transformer में जो नंबर ऑफ टर्न्स होता है उसी उसी पर ये डिपेंड करता है कि अगर देखिए ये है हमारा step down transformer, तो step down transformer में क्या हुआ कि प्राइमरी साइड में जो है नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है, तो इधर क्या होगा कि वोल्टेज जो है वो ज़्यादा होगा, वोल्टेज जो है वो ज़्यादा होगा और करंट जो है कम होगा। लेकिन दूसरे साइड में देखिए यहाँ पर, यहाँ पर नंबर ऑफ टर्न्स जो है कम है, तो क्या होगा कि इधर वोल्टेज ज़्यादा होगा और इधर जाएगा तो नंबर ऑफ टर्न्स है तो इधर जो है वोल्टेज कम हो जाएगा, इसका आउटपुट जो होगा वो कम होगा। तो इस साइड में जो है करंट ज़्यादा होगा क्योंकि पावर तो सेम रहेगा, अगर वोल्टेज अगर जो है कम हो जाएगा तो करंट बढ़ जाएगा। तो ये मेन चीज़ जो है आपको देख के पहचानने का यही तरीका है कि आप देख के कैसे पहचान सकते हैं, जिस साइड में जो नंबर ऑफ टर्न्स है उधर जो है कम होगा, वोल्टेज कम होगा। अब step down transformer है तो देखिए step down transformer का जो है सेकेंडरी जो है, सेकेंडरी साइड में जो है ये नंबर ऑफ टर्न्स कम है, तो इधर जो है वोल्टेज कम होगा, आउटपुट कम निकलेगा, तो इसको जो है step down transformer बोला जाता है। अब step down transformer किसको बोलते हैं, इसको याद कर लीजिए। ऐसा Transformer जो एसी हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करता है उसको जो है step down transformer कहा जाता है। इधर देखिए कि ये जो है नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है, लेकिन इसमें जो इंसुलेटेड कॉपर वायर का यूज किया जाएगा वो जो है सेकेंडरी में जो नम, ये जो है इंसुलेटेड कॉपर वायर का यूज किया गया उससे पतला होगा, क्योंकि इसमें जो है इंसुलेटेड कॉपर वायर का जो यूज किया जाता है वो जो है वोल्टेज और करंट को देखकर ही यूज किया जाता है। जैसे इधर क्या होगा कि इधर जो है करंट ज़्यादा होगा, तो करंट जब ज़्यादा होगा तो उसको फ्लो कराने के लिए उसको जो है कितना वो सक्षम है, ख़राब तो नहीं हो जाएगा ज़्यादा वोल्टेज होगा तो।
ज़्यादा करंट होगा तो इसके लिए जो है करंट का मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर जो है उसका इंसुलेटेड कॉपर वायर का यूज किया जाता है। इधर इधर जो है करंट ज़्यादा होगा तो कितना करंट जो है हमारा जो रेटिंग है उसके वो फ्लो कराने के सक्षम है कि नहीं, उसके हिसाब से इधर यूज किया जाता है। तो इसमें जो है step down transformer में जो है इंसुलेटेड जो कॉपर वायर होता है, जो है उसमें जो है इंसुलेटेड कॉपर वायर का जो यूज किया जाएगा वो सेकेंडरी साइड में थोड़ा सा मोटा होगा और जो है प्राइमरी साइड में थोड़ा ये इससे पतला रहता है। और step down transformer की जो है इसको जो पावर रेटिंग जो होती है वो होती है इलेवन के वी से इलेवन के वी या उससे कम होती है, इलेवन के वी से या उससे कम। जैसे इलेवन के वी जो है इलेवन के वी से फोर फिफ्टीन वोल्टेज या इससे भी कम होगा। ये इलेवन के वी क्या है फ्रेंड, इसको ग्यारह हज़ार है ये ये के का वैल्यू होता है थाउजेंड, के का वैल्यू थाउजेंड होता है, तो ये हो गया इलेवन के वी इक्वल टू ग्यारह हज़ार वोल्ट। इसमें जो है मेन चीज़ जो है याद रखने का चीज़ इसमें क्या होता है कि इसमें जो है प्राइमरी साइड में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होता है और सेकेंडरी साइड में नंबर ऑफ टर्न्स कम होते हैं। और इसमें जो इंसुलेटेड जो कॉपर वायर का यूज किया गया है ये थोड़ा पतला होता है और इसमें जो इंसुलेटेड कॉपर वायर का जो होता है यूज़ वो थोड़ा मोटा होता है। और इसमें जो है इसका इनपुट वोल्टेज हाई होता है और करंट लो होता है और सेकेंडरी साइड में आउटपुट वोल्टेज जो है वो कम होता है और करंट ज़्यादा होता है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा जो है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.